टीवी के वन अफ दे बेस्ट कपल में से एक है शोईब इब्राइम और दिपिका ककड की जोड़ी दिपिका एक पॉफ्रेक्ट वाइफ की तरह घर भी संभाल ले दी है और अपनी प्रोफेशनल लाइफ भी दिपिका ककर्ड और शोईब की दोस्ती ससुराल सीमर का के सेट पर शुरू हूई थी और आज भी दोनों के भी वो प्यार सा बंधन कायम है लेकिन जब से शोवव और दीपीका की शादी हुई है तब से काफी लोगों को इस बात की curiosity भी होती है जब दीपीका अब हिंदू है या फिर उन्होंने इसलाम कbool कर लिया है काफी सारे फैंस इस तरह के सवाल पूछते रहते हैं लेकिन इस तरह के सवाल की तादा इस रमजान में तब और ज्यादा बढ़ गई जब दिपिका के घर से एक वीडियो सामने आया इस वीडियो में दिपिका शाम के इफ्तार के लिए कीचन में तरह तरह के पक्वान बना रही है लेकिन इफ्तार से ठीक पहले जब घर के तमाम मेंबर्स हाथ उपर उठा कर दूआ पढ़ रहे होते हैं तो देखिए एक जगह दिपिका के हाथ दीचे ही होते हैं तो ऐसे में फैंस ने सवाल पूछना शुरू कर दिया कि क्या दिपिका ने अभी इसलाम कबूल नहीं किया है और ऐसे में जब शोईब ने अपने इंस्टरग्राम लाइब चैट पर क्वेशन आंसर सीजन शुरू किया तो ऐसे ही एक सवाल सामने आ गया देखिए एक फैंन ने पूछा प्लिस लेट मी नो यूर वाइफ इस हिंदो और मुसलिम अब शोईब ने इसका बड़ा ही शानदार जवाब दिया शोईब ने अपने जवाब में लिखा इंसान अच्छी है क्या सिर्फ इतना ही काफी नहीं है आपको बता दे कि शोईब और दिपिका की शादी को अब दो साल से भी ज्यादा हो चुके हैं दोनों ने 22 फरवरी 2018 को निका किया था दिपिका और शोईब एक दूसरे से बेंतिहा प्यार तो करते ही हैं साथ ही दिपिका शोईब के पूरे परिवार का भी खयाल रखती है यादि कुल मिलाकर दिपिका शोईब के रिष्टे में धर्म और मरस अब चैसी बाते कुछ ज्यादा माइने नहीं रखती हमारी तरफ से भी इस प्यारी सी जोड़ी के लिए धेर सारी बेस्ट विशिस